दिजिटाइजेशन और हाइटेक फूचर को लेकर भारत की एस्पिरेशन्स को भी मजबूत करते हैं साथियों हमें हमेशा से गर्व रहा है कि बीती सद्यों में हमने दुनिया को एक से बढ़कर एक बहतरीन साइन्टिस्ट, बहतरीन टेक्निशियंस, टेक्नलोजे एंटर्पाइज लीडर्स हमने दिये हैं लेकिन ये 21 सदी है और तेजी से बदलती भी दुनिया में भारत को अपनी वही प्रभावी भूमिका और उसको निभाने के लिए और अधीक तेजी से हमें खुद को भी बदलना होगा और इसी सोच के साथ अब देश में इनोवेशन के लिए, रीसर्च के लिए, डिजाइन के लिए, डेवलपमेंट के लिए, एंटर्पाइज के लिए जरूरी एको सिस्टीम तेजी से तैयार किया जा रहा है अब बहुत जादा जोर दिया जा रहा है क्वालिटी अब एजुकेशन पर 21 सदी की टेक्नोलोजी को साफ लेकर 21 सदी की जरूरतों को पूरा करने वाली एजुकेशन सिस्टीम भी उतनी ही जरूरी है प्रधान मंत्री इव विद्या कारकम हो या फिर अटल इनोवेशन मीशन देश में साइन्टिफिक टेम्परमेंट बढ़ाने के लिए अनेक शेत्रों में स्कॉलर्शिप का विस्तार हो या स्पोर्ट्स की दुनिया से जुड़े टालेंट को modern facilities और आर्थिक मदद रिसर्च को बढ़ावा देने वाली योजनाय हो या फिर भारत में वर्ल क्लास 20 इंस्टिटूट्स अफ एमिनन्स के निर्मान का मिशन online education के लिए नए संसाधनों का निर्मान हो या फिर smart India hackathon जैसे अभ्यान प्रयास यही है कि भारत की education और आधुनिक बने modern बने यहां के talent को भरपूर अवसर मिले साथियों इस कड़ी में कुछ दिन पहले देश की नई education policy का एलान किया गया है यह policy 21 सदी के नवजवानों की सोच उनकी जरुरतें उनकी आशाओं अपेक्षाओं और आकांशाओं को देखते हुए बनाने का ब्यापक प्रयास हुआ है पांच वर्ष तक देश भर में इसके हर बिंदु पर व्यापक debate और discussion हुए है हर स्तर पर हुए है और तब जाकर ये नई नीती बनी है ये सच्चे अर्थ में पूरे भारत को भारत के सपनों को भारत की भावी पीड़ी की आशाओं अकांशाओं को अपने में समेटे हुए नई भारत की शिक्षानिती आई है इसमें हर ख्षेत्र हर राज के विद्वानों के विचारों को समाहित किया गया है और इसलिए ये सिर्फ एक policy document नहीं है बलकि 130 करोड से अधीक भारतियों की aspirations का reflection भी है साथियों आप भी अपने आज पास देखते होंगे आज भी अनेग बच्चों को लगता है कि उनको एक ऐसे विशय के आधार पर जज़ किया जाता है जिसमें उसका कभी इंटरस्ट था ही नहीं माबाप का, रिष्टेदारों का, दोस्तों का, overall environment का pressure होता है तो वो दूसरों द्वारा चुने गए subjects मजबुरन पढ़ने लगते हैं इस approach ने देश को एक बहुत बड़ी आबादी, ऐसी दी, जो पड़ी लिखी तो है लेकिन जो उसने पढ़ा है, उसमें से अधिकाउस, उसके काम नहीं आता है डिग्रियों के अंबार के बाद भी, वो अपने आप में एक अधुरापन महसूस करता है उसके भीतर जो आत्मविश्वास प्यादा होना चाहिए, जो confidence आना चाहिए, उसकी कमी वो महसूस करता है इसका प्रभाव उसकी पूरी लाइब की जर्नी पर पड़ता है साथियों, नई education policy के माधियम से इसी approach को बदलने का प्रयास किया जा रहा है पहले की कमियों को दूर किया जा रहा है भारत की सिक्षा विवस्ता में अब एक systematic reform शिक्षा का intent or content दोनो को transform करने का प्रयास है Friends, the 21st century is the era of knowledge. This is the time to increase focus on learning, research, innovation. And this is exactly what India's National Education Policy 2020 does. This policy wants to make your school, college and university experience fruitful, broad-based. One that guides you to your natural passions. Friends, you are among the best and brightest of India. This hackathon is not the first problem you have tried to solve, nor is this is the last. I want you and youngsters like you not to stop doing three things. Learning, questioning, solving. When you learn, you get the wisdom to question. When you question, you get out-of-the-box methods to solve problems. When you do that, you grow. Due to your effort, our nation grows. Our planet prosperous. Friends, India's National Education Policy reflects these spirits. We are shifting from the burden of the school bag, which does not last beyond school. To the boon of learning, which helps for life. From simply memorizing, to critical thinking. For years, the limitations of the system had an adverse effect on the lives of students. No longer. The National Education Policy reflects the aspirations of young India. It is not process-centric. It is people-centric and future-centric. Friends, among the most exciting things of the policy is the emphasis on interdisciplinary study. This concept has been gaining popularity. And rightly so. One side does not fit all. One subject does not define who you are. There are no limits to discovering something new. Human history has many examples of stalwarts who have accelerated in diverse areas. Be it Aryabhat, Neolaro da Vinci, Helen Keller, Gurudev Tagore. Now, we have done away with some traditional boundaries between arts, science, commerce. If someone is interested, they can learn maths and music together. This will ensure the focus is on what the student wants to learn, rather than what the student is expected to be, to do by society. In the process, it also makes you flexible. In the National Education Policy, flexibility has been given great importance. There are provisions for multiple entry and exits. No one waste treats for a student. E shankadi gali nahi ho gi abh. The undergraduate experience can either be a three or four year journey. Student will enjoy the advantage of an academic bank of credit, which will store all the academic credits acquired. This can be transferred and counted in the final degree. Such flexibility was long needed in our education system. I am happy, the National Education Policy has addressed this aspect. Friends, National Education Policy is big on access to education. Starting from primary education, in higher education, the aim is to increase gross enrollment ratio to 50% by 2035. Other efforts, be it gender inclusion, fund, special education zones, question for open and distance learning will also help. Mr. Westmore, Mr. Dr. Skype पास आप अमबेड कर कहते थे कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो सभी की पहुंच में हो, सभी के लिए सुलब हो, ये सिक्षा नेति उनके इस विचार को भी समर्पित है। ये एजुकेशन पॉलिसी जोब सीकर्स के बजाए, जोब क्रियेटर्स बनाने पर बल देती है। पाए कि उसको जोब करनी है, सर्विस करनी है, या फिर एंट्रेपरिनर बनना है। साथियों, हमारे देश में भाशा, लेंग्वेज हमेशा से एक सम्वेदन सिल्फ विशे दहा है। इसी एक बड़ी बजय है कि हमारे यहां स्थानिय भाशाओं को अपने हाल पर ही छोड़ दिया गया। उसे पनपने और आगे बढ़ने का मौका बहुत कम मिला। अब एजुकेशन पॉलिसी में जो बड़लाओं लाए गए हैं, उससे भारत की भाशाएं आगे बढ़ेगी। उनका और विकास होगा। यह भारत के ज्ञान को तो बढ़ाएगी ही, भारत की एकता को भी बढ़ाएगी। हमारी भारतिय भाशाओं में कितनी ही सम्रुद्ध रचनाय हैं, सदियों का ज्ञान हैं, अनुभव हैं, इन सब का अब और विस्तार होगा। इससे विश्वका भी भारत की सम्रुद्ध रचाओं से परिचे होगा। और एक बहुत बढ़ा लाब यह होगा कि विद्यार्थियों को अपनी शुरुवाती वर्षों में, अपनी ही भाशा में शिखने का अवसर मिलेगा। इससे उनका टालेंट और पुश्पवित पलवित होने के लिए मैं समझता हैं, बहुत अवसर होगा। वो सहज होकर बिना दबाव के नई चीजें सीखिने के लिए प्रेरित होगा, वो सिक्षा से जूड़ पाएगा। वैसे भी आज GDP के आधार पर विश्व के टॉप 20 देशों की लिस्ट देखें, तो जादा तर देश अपनी गरह भाशा मात्रू भाशा में ही सिक्षा देते हैं। ये देश अपने देश में युवाओं की सोच और समझ को अपनी भाशा में विख्षित करते हैं, और दुनिया के साथ समभाद के लिए दूसरी भाशाओं पर भी उतनाही बल देते हैं। यही नीती और रणदिती 21 सदी के भारत के लिए भी बहुत उप्योगी होने वाली है। भारत के पास तो भाशाओं का अध्वुत खजाना है, जिनको सीखने के लिए एक जीवन भी कम पड़ जाता है, और आज दुनिया भी उसके लिए लालाईत है। साथियों, नई शिक्षानीती की एक और खास बात है, इसमें लोकल पर जितना फोकस है, उतना ही उसको ग्लोबल के साथ इंटिग्रेट करने पर भी बल दिया गया है। एक और जहां स्थानिय लोककलाओं और विद्याओं, सास्त्रिय कला और ज्यान को स्वाभाविक स्थान देनी की बात है, तो वहीं टॉप ग्लोबल इंस्टिटुशन्स को भारत में केंपस खुलने का भी आमंतर है। इससे हमारे युवाओं का भारत में ही वर्ल्ट क्लास एक्सपोजर और अपर्टुनिडिटी मिलेगी और ग्लोबल कम्पेटिशन के लिए ज़्यादा तैयारी भी हो सकेगी। इससे भारत में विश्वस तरिय संस्थान के निर्मान में भारत को ग्लोबल एजुकेशन का हब बनाने में भी बहुत सहायता मिलेगी। साथियों देश की युवाँ शक्ति पर मुझे हमेशा ही बहुत भरोसा रहा है। यह भरोसा क्यों है यह देश के युवाँ ने बार बार साबित किया है। हाली मैं कोरोना से बचाव के लिए फेश शिल्ट्स की डिमांड एकदम बढ़ गई थी। इस दिमांड को 3D प्रिंटिंग टेक्नोलोजी के साथ पूरा करने लेकिये बड़े पैमाने पर देश के युवाँ आगे आये। पीपीज और मेडिकल डिवाइज के लिए जिस प्रकार देश के युवाँ इनोवेटर्स, युवाँ एंटर्परिनर्स सामने आये हैं। उसकी चर्चा आज 4 तरफ है। आरोग्य सेतु एप के रूप में युवाँ डेवलपर्स ने कोवीड की ट्रेकिंग के लिए एक बहतरीन मिडियम देश को बहुत कम समय में तयार करके दिया है। साथियों, आप सभी युवाँ आत्मंदिर भरता के लिए भारत की एस्पिरेशन की उर्जा है। देश के गरीब को एक बेटर लाइप देने के लिए इजब लिविंग के हमारे लक्ष को हासिल करने में आप सभी युवाँ की भूमिका बहुत अहम है। मेरा हमेशा से ये मानना रहा है कि देश के सामने आने वाली ऐसी कोई चुनोती नहीं है जिससे हमारा युवाँ टक्कर ना ले से कए, उसका समाधान न ढून सके है। हर जरूरत के समय जब भी देश ने अपने युवाँ इनोवेटर्स के तरफ देखा है, हमारी युवाँ ने कभी भी किसी को निराश्ट नहीं किया है। स्मार्ट इन्डिया हैकेथान के माध्यम से भी बीते सालों में अद्भूत इनोवेशन्स देश को मिले हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि इस हैकोथन के बाद भी आप सभी युवासाथी देश की जरूरतों को समझते हुए, देश को आत्मनेर भर बनाने के लिए नए-नए सॉलुशन्स पर काम करते रहेंगे। एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ।